असलाम लेक्म स्टोरेंट्स मेरा नाम प्रफेसर मुहम्मद जुहेब उमीद आप सब लोग खेरियत से होंगे जैसा कि आप सब को पता है कि लास्ट लेक्चर में हमने टो आप सब्सक्राइब फोरेज बाया था तो आज हम जो है इनपुट डेवाइसर को थोरी डिल में जो है डिसकुशन करेंगे तो इनपुट डेवाइसर क्या होती है लास्ट लेक्चर में बताया था कि इनपुट देने के लिए Computer System में data enter करने के लिए जो devices use होती हैं उन्हें हम input devices का नाम देते हैं तो same यहां पर मैंने लिखा हुआ है कि those devices which are used to enter data या information into the computer system are called input devices ऐसी तमाम devices जो के computer system में data enter करने के लिए इस्तमाल होती है है उन्हें हम input devices का नाम देते हैं ठीक है input devices का काम ही computer system में data enter करना है data बेजना है अब याद रखिएगा कि जो data होता हो data हमारे पास एक टाइप का नहीं होता data different types का होता है और हर type of data को enter करने के लिए हमें separate input device की जरूरत पढ़ती है जैसा है कि मैंने यहां पर कुछ input devices के नाम लिखे हुए है pointing devices keyboard scanning devices microphone and digital camera these are input devices इसके इलावा भी बहुत सरी input devices हैं मगर यह famous input devices हैं अब सवाल यह पैदा होता है कि हमें इतनी input devices की जरूरत क्यों परी तो मैंने जैसा के पहले बताया है कि जो data हमने आपको आपके स्क्रीन के ओपर एक pointer नजर आ रहा होता है करसर उसकी position को control करने के लिए अगर आपके स्वाइस दिवाइस यूज होती हैं उन्हें pointing devices का नाम लेते हैं बहुत सरी famous devices pointing devices के category में भी जैसा के mouse है trackball है touchpad है यह बहुत सरी famous devices pointing devices इसके लावा keyboard keyboard very famous device है जो के textual type of data data enter करने के लिए यूज होती है अगर आप अपने computer system में text type का data text में याद रखिएगा दो चीज़े आ जाती है alphabatic data भी आ जाता है और numeric data भी आ जाता है तो इन दोनों को मिला कर हम बोलते हैं textual data textual type of data अगर अपने computer system में enter करना है तो हमारे पास जो input device यूज होगी उसे हम keyboard का नाम देंगे तो दो devices अभी हमने पर ही है कौन-कौन सी एक pointing devices which are used to control the position of the cursor on the computer screen second keyboard which is used to enter textual type of data आइधर alphabatic और numeric थर्ड जो है हमारे पास scanning devices scanning devices का काम है कि image type of data को enter करना pictures की form में जो data होता है तस्वीरों की form में जो data होता है उसको computer system में enter करने के लिए जो मारे पास devices मुझूद होती हैं वह कौन सी हैं जी scanning devices उसके बाद microphone microphone बड़ी famous device है बड़ी unique device है और input device इसका role play करती है और यह आपकी computer system में voice type का data audio type का data enter करने के लिए इस्तमाल होती है और last यहां पर मैंने लिखा वागा digital camera तो digital camera जो है यह video type का data enter करने के लिए यूज होता है video type का data तो अभी यहां साभी यह भी पता चले गया कि data की भी कुछ types हैं और हार type of data को enter करने के लिए हमें separate input device की जुरूरत पड़ती है तो पांस data की बात करें तो data मार पास किस form में होता जी textual form में MS form में voice form में और video form में ठीक है तो यहां पे मैंने इन data की types को थोड़ा सक explain किया हूए क्योंकि data को समझना बड़ा जुरूरी है कि किस type का data enter करना है अगर हमने voice type का data enter करना हो और हमें यही नहीं पता कि audio या voice type का data एंटर करने के लिए कौन सी इन्पू डिवाइस यूज होगी तो हम data एंटर नहीं कर सकते तो it is compulsory कि हमें पता होना चाहिए कि किस type of data को एंटर करने के लिए कौन सी device यूज होती है तो alphabetic data याद रखेगा alphabetic में तमाम alphabets आ जाते हैं तमाम के तमाम alphabets जो के 26 alphabets हैं चाहिए वो upper case में हो अपर case मतलब capital letters चाहिए वो lower case में हो मतलब small letters second है numeric data numeric data मतलब numbers की form में 0 to 9 वो numbers positive भी हो सकते हैं वो numbers negative भी हो सकते हैं वो numbers है वो decimal point values भी हो सकती है decimal point values को computer की जबान में floating point values का नाम दिया जाता है मैंने यहाँ पे कुछ examples भी लिखी हैं जैसे plus 2 plus 3 यह positive number है minus 9 minus 15 यह negative number है and 2.3 9.1 यह मार पास floating point numbers है third type of data मार पास आता है वो है image data याद रिखेगा image में pictures भी आ जाती है image में graphs भी आ जाती है image में charts भी आ जाती है flow lines भी आ जाती है drawings भी आ जाती है तो कोई भी चीज जो के तस्वीर की form में हो और अगर हमने है उसको computer system में enter करना है तो उसके लिए मार पास जो device use होगी scanning devices अभी हमने discuss की है fourth one है मार पास audio type of data audio type of data मतलब के आवाज voice अगर हम voice enter करना चाहरे हैं जैसे कि मैं recording करवा रहा हूं मैं बोल रहा हूं मेरी आवाज जो है वो enter हो रही है के लिए मार पास जो devices use होती है वो microphone है और fifth one मार पास जो data की type वो है video याद रखी का video is a combination of pictures and audio अवाज और तस्वीरों का जो combination होता है अब उसके frames बहुत ज्यादा होते हैं कि at a time एक second में 30 frames per second 40 frames per second 25 frames per second मतलब एक second में कितनी तस्वीरें capture कर रही है आपकी device वो एक video की form में आ जाती है उसे हम video का नाम देते हैं ठीक है तो input devices overview कर लेते हैं दुबारा से repeat कर लेते हैं वो devices जो के computer system में data enter करती हैं कौन-कौन से devices हैं जी pointing devices हैं keyboard है scanning devices हैं microphone है digital camera है और हर device का अलग role है हर device ने अलग type of data enter करने के लिए use होना है ठीक है और वो data कौन-कौन सा जी वो data मैंने आपके सामने लिखा हुआ है वो data जी alphabetic data भी हो सकता है वो numeric data भी हो सकता है वो MS data भी हो सकता है वो voice type of data बी हो सकता है वो video type of data भी हो सकता है इसे next lecture में हम इंशाला output devices को discuss करेंगे और storage devices को discuss करेंगे fourth जो हमने चीज़ discuss करनी है वो है CPU यह चार चीज़ें जो हैं यह discuss करने के बाद मारी computer की कुछ basics जो हैं वो complete हो जाएंगी उसके बाद इंशाला हम फिर हम ICS part 1 की book को जो है chapter 1 से topic wise cover करना start करेंगे starting से ही book start करना जो है वो मुनासिब नहीं था क्योंकि यह basics जिसको समझ आजेंगी उसके लिए आने वाले topics को समझना पर आसान है यह basics को समझना बहुत जूर हुरी है तो अगर आपने last lectures नहीं देखे तो आप last lectures भी देखेगा वीडियो जो मैंने upload की हुई है इंशाला आने वाले lectures में हम output devices, storage devices और CPU को जो है और discuss करेंगे बहुत शुक्रिया